कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका जयश्री रॉय जी की लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है शनिचरी। जयश्री रॉय जी आधुनिक कथा साहित्य में एक नामचीन चेहरा हैं। इनके उपन्यास और कहानियां बेहद चर्चित और प्रसिद्ध रही हैं। तो आइए आज आनंद लीजिए इनकी लिखी प्रसिद्ध कहानी शनिचरी का। तीन बजते बजते जब शनिचरी घर की ओर चली थी, जेठ का पिछले कांसा सा धुआंता आकाश प्रायः पीठ पर उतर आया था। दुर्दांत आक्रोश में सपा सप चाबुक चलाता हुआ, माथे कांधे पर छेंक देता सा, नाक मुंह में पसीने की चूचुहाती बूंदों को पूंछते हुए उसने बासी भात की पोटली कांख में दबाई थी। आज बहुत भात मिला है, सत्तू घोलकर मिलाया तो सारे लड़कों को हो जाएगा। पैर के नीचे माटी बेवाई सी फटी है, पानी के लिए जैसे सारा संसार पड़ा पड़ा धौंक रहा हो। उसने सामने की ओर देखा, दूर दूर तक धू धू करता निष्फला मैदान, शुष्क रेत की ढूहें और नमकीन जमीन को छोड़कर निकले नग्न रुग्ण पलाश, सेमल के इक्के दुक्के पेड़। कुछ आगे जाकर प्रचंड धूप में भीगी साड़ी सी तिड़तिड़ाती हवा क्षितिज में धुआंती लपटें मार रही थी। दूर बहुत दूर चलती आकृतियां पानी में झलके प्रतिबिंब सी लहरा लहरा उठती थीं। मैदान के दूसरे छोर पर उसका घर है। रोज सुबह उठकर वो इस नई नई बनी कॉलोनी में आ जाती है। यहाँ के तीन क्वार्टरों में वो साफ सफाई का काम करती है। कुछ ही दूरी पर कोकिला नदी पर बांध का काम चल रहा है। वहां काम करने वाले बाबुओं के लिए यह नई कॉलोनी बनी है। इस कॉलोनी के बनने से गांव के लोगों का बहुत भला हुआ है। सुबह सुबह लोग यहाँ दूध, अंडे, सब्जियां बेच जाते हैं। गांव के बहुत से लोगों को बांध का, घर का काम मिला है। शनिचरी भी यहाँ कई घरों में काम करके अपने सात बच्चों को पाल रही है, वरना उसके शराबी पति से भला क्या करा धरा जाता था। चलते चलते वो आसमान की ओर देखती है। दक्षिण की तरफ चील मंडरा रहे हैं। लगता है सूखे नाले के पास कोई जानवर मरा पड़ा है। ढोर डंगर पानी के अभाव में अनवरत मर रहे हैं। सूखे तालों में कीचड़ सनी मवेशियां धौंक रही हैं। मरी मछलियों पर नीली मक्खियां भनभना रही हैं। वो अपना दुखता तलपेट सहलाती है। लगता है बीज पड़ गया। एक और शत्रु। पैंतीस वर्ष की अवस्था है शनिचरी की, मगर उसकी पचास वर्ष की सुंदर स्वस्थ मालकिन उसे बुढ़िया कहकर संबोधित करती है।
उनका भी क्या दोष, शनिचरी दिखती ही ऐसी है। जला तवा सा रंग, बित्ता भर धंसी हुई कोटरगत आंखें, चमड़ी फाड़कर निकल जाने को उद्धत हड्डियां, टूटे हुए भगोने से मुड़े तुड़े गाल। अभाव अवहेलना ने जहां जो कुछ सुंदर था निचोड़कर रख दिया हो जैसे। शरीर का टूटना पहले बच्चे के साथ ही शुरू हो गया था। घर पहुंचते ही उसका पारा चढ़ जाता है। भूख, थकान और गर्मी से बेहाल शनिचरी को बच्चों का कचर मचर असहाय लगता है। बच्चे तो खैर बच्चे हैं, साथ में सोलह साल की महुआ क्या कर रही है? सबसे बड़ी है, जरा घर बच्चे संभालेगी नहीं। खुद बच्चों में बच्ची बन कित कित खेल रही है। धपर धपर धपर। महुआ, उसके कर्कश स्वर में चिल्लाते ही महुआ साड़ी ठीक करती हुई सकपकाई सी आ खड़ी हुई थी। शनिचरी ने झट उसका झोंटा पकड़ लिया था। एती रोद मेन इति के बड़े छोरी होएकन देगोतीस, संगे सोब के नचातीस, कुनुआ के जर आते नी सोचोतीस, लू खाएकन पोडले तो तोए सामाराए। बोलते बोलते उसने थपा थप कई थप्पड़ जड़ दिए थे। न क्या कर कुछ बोलते रोते जैसे ही महुआ ने स्वयं को छुड़ाकर भागने की कोशिश की थी, झटके से शनिचरी की कांख में दबी भात की पोटली नीचे गिर गई थी। पूरे आंगन में भात बिखर गया था। भात के बिखरते ही शनिचरी का गुस्सा दुगना हो उठा था। ऐसा अपचय! आंगन से झाड़ू उठाकर उसने महुआ को झाड़ना शुरू कर दिया था। महुआ माए रे बाप रे करती हुई पूरे आंगन में भागती फिर रही थी। बच्चे तालियां पीट कर शोर मचा रहे थे। दीदी के माउर हो लोग, भागिन रे दीदी। थोड़ी दूर भागकर ही शनिचरी हाँफ गई। झाड़ू एक तरफ फेंक कर नीम के नीचे कपार पर हाथ धरकर धौंकनी सी हपर हपर हाँफते बैठ गई। अस्पष्ट स्वर में गलियाते हुए आवाज की जगह मुंह से फेन ही ज्यादा निकल रहा था। अभागी आएग लागू तर मुमेन, मुंह नोच ले मुनि तोर, मर मर। ढीठ महुआ पीठ पर छपी काठियां सहलाती ताछिल्ले से कुएं के जगत पर मुंह सुजाए जा बैठी थी। रोज ही कोई न कोई उसे पीटता है। उसे रोना नहीं आता, मार खाने की आदत है उसे, मगर पता नहीं ये भूख की आदत क्यों नहीं पड़ती। रोज भूख लगती है। आंगन में ककर ककर करते हुए भात के दाने टूंगते लाल मुर्गे को वो देखती रही थी। इतना भात, इश। बगल में खड़ा नंगा कुनुआ भी हाथ में जूजू पकड़े भात की ओर तक रहा था। मुंह से लार थुथुनी तक बह आया था।
जब नहीं रहा गया तो झपट कर मुट्ठी सहित थोड़े दाने उठाकर सड़प गया। मार से अब तक भुनभुनाती महुआ ने उसकी पीठ पर दो हाथ बजर दिए तो अध चबाया भात उगलकर वो खोखिया खोखिया कर रोने लगा। नाक से बहते नेटा से उसका चेहरा लसरिया गया था। गठिया से लाचार शनिचरी झट से ना उठ पाने की विवशता में अपनी सूखी ढलकी छाती दमदमाने लगी थी। रोहित, तोर बाप के बाद आए थे, आयल तोयल नहीं बाजवे। महुआ अवज्ञा से मुंह बिचकाकर अंदर चली गई थी। बाप संग पिटवावे, वो तो पीकन गिरले आहे ओ काहू। सुनते ही शनिचरी का गला सात पर्दा ऊपर चढ़ गया था। अश्रव्य गाली गलौज से आंगन की लू खाई चुप्पी चरमर होने लगी थी। छोटे बड़े आकार के छह नग्न बच्चे निर्विकार भाव से इधर उधर फैले अपने में मग्न थे। ना जाने कब चुप होकर शनिचरी अपना बड़ा अंगूठा दबा दबाकर पीप निकालने लगी थी। निरंतर बर्तन मांजने से उसका जख्म भर नहीं पा रहा था। उस पर लपेटा गया चिथड़ा खून लिथड़कर बुरी तरह से बसाने लगा था। कई दिन पहले काम करते हुए उसमें हंसियां लग गया था। किसी तरह उठकर वो रसोई के आंगन में चटाई बिछाकर लेट गई थी। अब किसी चीज के लिए ताकत नहीं बची थी। माथा भी गर्म लग रहा था। पेट के इन शत्रुओं ने उसे निचोड़कर रख दिया था। रातों दिन की हाड़ तोड़ मेहनत, ऊपर से ये एक दल कुकुर के छाए। शनिचरी को आंखें मूंदे पाकर गोद पोछुआ काली ना जाने कब चुपके से आकर उसकी छाती चूसने लगा था। मगर सूखी छाती से दूध की एक बूंद ना पाकर हताशा में अपने नए उठते किसकिसाते दांतों से उसे कुचकुचा दिया था। अकस्मात दारुण पीड़ा से तिलमिलाकर शनिचरी ने उसका जबड़ा दबाकर स्वयं को मुक्त किया था और फिर अपनी उंगलियों से दबोचकर उसके गालों को खुले मुंह के बीच एक कर उसके होंठों को चोंच सा नुकीला कर दिया था। दर्द से बिलबिलाता हुआ वो दूर भागकर आंगन में लोट लोट कर रोने लगा था। शनिचरी अपनी कनपटियां दबाकर पड़ गई थी। प्रभु, इन नरकले कबे जे मुक्ति मिले। सूरज के पीला पड़ते पड़ते मंगरा हाट की भाटी से गिरते पड़ते उठाया था। ताड़ी से गले तक भरा वो उल्टा पलटा चलता हुआ रुक रुक कर उक उक करता, फिर गमछे से लार पोंछ कर नीम घेरे बैठ लू खाए कौन सा मुंह खोले हाँफते हुए आते जातों को देखता। ताड़ी से जबा फूल बनी अपनी कीचड़ भरी आंखों को वो बार बार पोंछता था। आंखों के छाले ने सब कुछ धुंधला कर दिया था। पूरी दुनिया पर मानो मटमैली मसहरी सी पसर गई हो। काले गेहूं चेहरे भी रात सरीखे दिखते थे। पायरिया से दगदगाते दांतों के बीच बलगम गुलगुलाते हुए वो उठा था।
किसी तरह लड़खड़ाते हुए घर तक पहुंचते पहुंचते वो प्रायः सो ही गया था। किवाड़ के पास सीने को तकिया लगाए वो भसर भसर सो रहा था, जब गली का खाज खाया कुत्ता आकर उसके मुंह से लार चाटने लगा था। बच्चों ने शोर मचाया तो शनिचरी आकर अपना कपार पीटने लगी। कुकुर चटोते ई अदमीटा गेलो के धाऊ। मंगरा सारे हंगामों से अनजान नशे की धुनक में जोर से गला खंखारते हुए वहीं आंगन में पसर गया था। लार से लिथड़ा उसका दाहिना गाल धूल से सन गया था। पास पड़े पके कटहल के छिलकों पर भिनभिनाती मक्खियां उसके चेहरे पर भिनकने लगी थीं। रोज का यही किस्सा था। मंगरा सुबह सुबह रोटी, बासी भात, सत्तू मिला खाकर निकल पड़ता था। दिन भर देसी दारू या ताड़ी की भट्टी में बैठा रहता था। हाट बाजार में हम्माली करके कभी कुछ कमा लेता तो फौरन नशे में उड़ा देता। चोरी के इल्जाम में जब से मुखिया के नौकरों ने उसे पीटा था, वो अपाहिज हो गया था। उसका दाहिना पैर टूट गया था। हड्डी गलत बैठने से दुखती रहती थी। वो घिसट घिसट कर चलता था। एक दिन बोझ उठाता तो चार दिन पड़ा हाय हाय करता। दारू पीकर पड़े रहना, बच्चों की पिटाई करना या समय असमय अपनी लस्त पस्त पत्नी को रौंदना, यही उसकी दिनचर्या थी। भूखे नंगों की दुनिया बहुत छोटी होती है। हाथ से मुंह, मुंह से पेट तक सीमित। मगर जिंदगी बहुत लंबी होती है। कटती है मगर नहीं कटती। आंगन के कोने में खड़ा अकेला झरबेरी का पेड़ धूप पी पी कर चुप सा गया था। शाम के सिंकते आंगन में भाप उड़ाता सा अब उल्टी पलटी चलती गर्म हवा के थपेड़ों में हौले हौले थरथरा रहा था। टूटी खपरेल के पीछे से एक गोल मटोल चांद झप से निकलकर अब आंगन में झांक रहा था। पनीली स्याही से फीके अंधकार में रुपहली झिलकियां पड़ने लगी थीं। दिन का फीका म्लान आलोक क्षितिज पर सिमट जाने से संझाते आकाश का नील लोहित रंग किसी रोगी के रक्त शून्य चेहरे सा निस्तेज हो आया था। महुआ ने संध्या बाती के बाद ढिबरी जलाकर आले में धरी तो दालान में बैठी शनिचरी की चपटी नाक की छाया नीम की डालों तक लंबी खींचकर चुड़ैल की तरह नाच उठी। उजली काली धारियों के बीच छह अर्धनग्न बच्चों की भूख नींद जुड़ाए क्षण क्षण जलते बुझते चेहरे चूल्हे पर चढ़ी हांडी को ताक रहे थे। उड़ती भाप के साथ पकते भात की गंध थकी अंतड़ियों में उमेद पैदा कर रही थी।
सबसे छोटा काली सो गया था। भूख में एक बेहोशी जैसी अच्छी मीठी नींद। महुआ मुंह बनाकर ओल थांस रही थी। बड़े नाले के पास मिल गया था, खोद लाई थी, मगर डालने को कुछ खट्टा ना था घर में। वो क्या करे, कुटकुटाने दो। गला पेट तो नहीं कुटकुटाएगा, पेट भरने से मतलब है। मार खाकर आज उसका मिजाज दोपहर से बिगड़ा हुआ है। रात दिन की भूख, पूरे घर का कामकाज, ऊपर से मारपीट। कभी ख्याल आता है सखू के साथ मुंबई भाग जाती तो अच्छा रहता। वहां सुना है फिल्मों में बड़ा चांस है, सभी कहते हैं वो हीरोइन जैसी दिखती है। रोज कोठरी का दरवाज़ा बंद कर चोंच वाले ब्रेसरी पहनकर आरसी में खुद को देखती है। एक बार उसने गांव के मेले में नौटंकी देखी थी। उसकी नायिका ऐसी ही चोंच वाली चोली पहनकर नाच रही थी। हेलन हेलन भैसैया पानी में। सखू ने ही पिछली बार मुंबई से यह उसे लाकर दिया था। कितना मनोहार करता था, एक बार पहनकर उसे दिखा दे, मगर अब तक हो नहीं पाया था। समीज में कटोरी जैसी चपटी छातियां अचानक सुगे की चोंच बनकर तन जाएं तो सबको संदेह तो होगा ही। हर महीने तो माएँ उसकी माहवारी पर नजर रखती है। एक दिन आगे पीछे हुआ नहीं कि झोंटा पकड़ लेती है। उसका खुद का तो हमेशा ही बंद रहता है। हर साल पेट फुलाकर घूमती है, तब कुछ नहीं। सोचते सोचते वो आक्रोश से भरकर ओल थांसे जा रही थी। हांडी में खदखदाकर धुआने लगा है। चार बच्चे आंगन में इधर उधर लुढ़क रहे हैं। उसे ख्याल नहीं था। शनिचरी ने चूल्हे पर खोंचा लगाया तो वो जैसे चिहुक कर जागी। थोड़ी देर बाद ढिबरी की म्लान कपकपाती पीली रोशनी में चिथड़ों के कई छोटे बड़े ढेर इधर उधर बिखरे पड़े थे। आंगन में जिनके बीच शनिचरी एक ढेरी में चांदी का टीला बनी खर्राटों के साथ ऊंचा नीचा हो रही थी। पिछवाड़े के पीपल पर उल्लू का कचर मचर भी रह रहकर शुरू हो जाता था। उसी की गहरी हरी छांव का और गहरा हिस्सा बनकर खड़ी महुआ का आंचल टटोलता हुआ सखू अधीर आग्रह से पूछ रहा था, आज भी नहीं पहनी? सुबह चीख पुकार सुनकर महुआ धड़फड़ाकर उठी थी। आंगन में बहुत सारे लोग एक साथ ऊंची आवाज में बातें कर रहे थे। सबके बीच छुटकी की टांगों में लिपटा काली रोए जा रहा था। इससे पहले कि वो कुछ समझती, पड़ोस की मंगला काकी उसे धान की मेड़ से खींचती हुई बड़ी सड़क तक ले आई थी। यह राष्ट्रीय राजमार्ग एक सीध में दूर तक जाकर जैसे दिगंत से जा मिला था। आसमान भी जैसे पीठ झुकाए वहीं उतर गया था।
रात दिन इस सड़क पर हजारों वाहन दौड़ते हैं। इसी सड़क के दूसरे किनारे एक ढलान पर शनिचरी का कूटा पीसा शरीर खून के काले थक्कों में जमा ढेर हुआ पड़ा था। आसपास भीड़ लगी थी। सुबह सुबह दिशा फेरने निकली तो यह दुर्घटना हो गई। रफ्तार से आती रतन बाबू की जीप उसे रौंद कर निकल गई थी। रतन बाबू यहाँ के एमएलए थे। मंगरा को बहुत ढूंढा गया, मगर वो नहीं मिला। कल देर शाम जो वो घर से निकला था तो अब तक वापस नहीं आया था। पूरे गांव के साथ महुआ रतन बाबू की कोठी पर हाजिर हुई। पुलिस वहां पहले से मौजूद थी। नाश्ता पानी हो रहा था। गरम जलेबी और समोसे खास शहर से मंगाए गए थे। रतन बाबू के आग्रह पर इंस्पेक्टर साहब ने हंसते हुए हाथ जोड़ दिए। बस सर, बहुत खा चुका। गर्म चाय की चुस्कियां लेते हुए रतन बाबू और इंस्पेक्टर साहब ने तय किया कि शनिचरी ने आत्महत्या की है। उसका पति शराब पीकर उसे बहुत सताता था, सो बेचारी मुंह अंधेरे कूद गई जीप के आगे। रतन बाबू ने चार पांच पार्टी कर्मचारियों से पूछवा दिया। सभी हाँ में हाँ मिला रहे थे। दो सिपाही मंगरा की तलाश में निकल पड़े। जाहिर है वो फरार था। महुआ को उसके छह भाई बहनों के साथ एमएलए साहब के सामने प्रस्तुत किया गया। रतन बाबू ने स्नेह से सर पर हाथ फिराया तो महुआ फफक पड़ी। मोर ए धाव का होए मालिक। रतन बाबू ने उसके नंगे कंधों को सहलाया। मुझे बड़ा दुख है री, बड़ी अच्छी थी अभागी। सब कह रहे थे बहुत अच्छा बर्तन मांजती थी, तुझे आता है? उन्होंने महुआ की अपरिपक्व देह को आंखों ही आंखों में टटोला। बहुत ही अपुष्ट है, मैं हूं ना। दोपहर ढलते ढलते बेसुध मंगरा को पुराने महावीर के मंदिर से ढूंढकर लाया गया। देखकर लगता था रास्ते में ही उसकी अच्छी खासी पिटाई हो चुकी है। एक जामुनी आंख सूझकर बंद हो चुकी थी, दूसरी को अप्राण फाड़ फाड़ कर वो चारों तरफ देखकर कुछ समझने की कोशिश कर रहा था। रतन बाबू और इंस्पेक्टर के सामने उसे जब गर्दनिया देकर बैठाया गया तो वो जमीन पर लौटकर दोनों के पैर पड़ने लगा। इंस्पेक्टर साहब उसे बूट से कोच रहे थे। साला अपनी जनाना को पीकर सताता है। बिना कुछ समझे बूझे मंगरा सुग्गे सा सर हिलाए जा रहा था। हाँ मालिक। उसे पता नहीं था वो किस अपराध की माफी मांग रहा है। ताड़ी से सुन, लात जूतों से बेहाल जब उसे पुलिस जीप में ठुसा गया, उसने बड़े भक्तिभाव से रतन बाबू को प्रणाम किया। शाम ढलते ढलते जब सारी कागजी कार्यवाही पूरी कर शनिचरी का शव पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेजा गया, धूप से फूलकर वह ढोल बन चुका था।
गांव के दूसरे बच्चों के साथ शनिचरी के सद्य अनाथ हुए छह बच्चे भी पुलिस जीप के पीछे दूर तक भागते चले गए थे। यह उनका मनपसंद खेल था। नौटंकी कंपनियों की गाड़ियों के पीछे रंग बिरंगे पर्चे लूटते हुए वे अक्सर भागते थे। महुआ रतन बाबू से मिले हजारों रुपयों को गिनने की कोशिश में रोना भूल गई थी। इतने रुपए एक साथ उसने जीवन में पहली बार देखे थे। कल उसे पोस्टमार्टम के सिलसिले में शहर जाना था। दूसरा कोई घर में नहीं था। सखू साथ जाने को तैयार हो गया। शहर पहुंचकर अस्पताल के बरामदे में बैठे बैठे दो दिन बीत गए। डॉक्टर हड़ताल पर बैठे थे। इधर बस भाड़ा, खाने पीने में तीन सौ रुपये अब तक खर्च हो गए थे। हड़ताल खत्म हुई तो वे इस दफ्तर से उस दफ्तर तक चक्कर लगाते रहे। किसी ने सीधे मुंह जवाब नहीं दिया। आखिर एक सहृदय चपरासी ने उन्हें सलाह दी कि वे कुछ जेब ढीली करें तो वो पोस्टमार्टम जल्दी करा देगा, वरना यहाँ तो बड़े बड़े लोगों की लाशें कई दिनों तक पड़ी रहती हैं। दो सौ रुपये में बात तय हो गई। दोपहर तक पोस्टमार्टम हो गया। बड़े डॉक्टर ने दो चार जगह चाकू चलाकर काम निपटा दिया था। डॉक्टर पुलिस से रिलीज ऑर्डर लेकर जब वे शवगृह पहुंचे तो उन्हें वहां तीन घंटे बैठे रह जाना पड़ा। वहां के कर्मचारी बहुत व्यस्त दिख रहे थे। कोई दरवाजा खोलकर निकलता तो दोनों उम्मीद से भरकर लपकते। साहब, एगो बात। साहब बड़े ही ताच्छल्य से हाथ उठाकर उन्हें टोक देता और चलता बनता। एक से सखू ने कई बार पूछ लिया तो वो बमक उठा। एक तुम्हारी माँ यहाँ मरी है, सौ लाशें हैं, टाइम लगता है, इतना है तो खुद उठा लो लाश, चलो हमारे साथ। उसने सखू की बांह पकड़ ली। प्रतिवाद करते करते सखू अंदर तक घिसटता चला गया और फिर थोड़ी देर में उबकाई लेता हुआ बाहर भाग आया। साथ वाला कर्मचारी व्यंग से मुस्कुरा रहा था। आसपास के लोग भी उनकी हालत देखकर मजा ले रहे थे। देखा, आदमी जब सड़ता है कैसा बसाता है, ऐसा कठिन काम हम करते हैं और तुम लोगों की सौ पचास देने में नानी मरती है। महुआ ने चुपचाप निकालकर पचास रुपए दे दिए। शव बाहर आया तो वो दूर जाकर खड़ी हो गई। दुर्गंध के ऐसे भभके उठ रहे थे कि लग रहा था उसकी अंतड़ियां मुंह से निकल जाएंगी। इस शव को लेकर पांच घंटे का सफर तय करके गांव लौटना मुश्किल था। लोगों ने सलाह दी शहर में ही शवदाह कर दिया जाए। सखू देर तक गाड़ी की तलाश करता रहा, मगर कोई इस अधगली लाश को ले जाने को तैयार नहीं हुआ। अंत में एक मुर्दा ढोने वाली गाड़ी तैयार हुई, मगर तीन सौ रुपये में। दोनों बुझे मन से मान गए। दस रुपया लेकर एक कर्मचारी ने शव पर दवाई छिड़क दी ताकि बदबू आनी बंद हो जाए।
अब देख तेरी माँ कैसे फूल के नैयर मह मह करेगी। किसी तरह गाड़ी में शव डालकर वे निकले तो सामने किसी राजनीतिक पार्टी का जुलूस आ गया। लोगों को बदबू आई तो बिगड़ गए। साले सड़ी मछली लेकर जा रहा है। दो चार थप्पड़ खाकर ड्राइवर ने गाड़ी सड़क से दूर एक पीपल के नीचे खड़ी कर दी। महुआ पीछे शव के पास ही बैठी थी। सफेद कपड़े में बंधी लाश का एक हाथ थोड़ा बाहर निकल आया था। काली नीली उंगलियां सूजकर केले जैसी हो गई थीं। हाथ का गदेला अब मांस का एक बैंगनी लोथड़ा बनकर रह गया था। ना जाने महुआ को यह सोचकर क्यों अच्छा लगा कि मां के हाथ की लकीरें मिट गई हैं। अब और कुछ बुरा नहीं हो सकता उसके साथ। बदबू के भपकों से उसका दिमाग सुन्न सा पड़ता जा रहा था। अपनी नाक में कपड़ा रखते हुए उसे याद आया था, बहुत पहले वो माँ के साथ सोती थी, उसके पेट से लिपटकर। तब माँ का आंचल मुंह पर डालकर उसे सूंघते रहना उसे अच्छा लगता था। उससे हींग हल्दी की महक आती थी। सोचते हुए उसके गले में एक बगुला सा उठ गया था। अपनी आंखें मीचकर उसने उमड़ते आंसुओं को पसलियों में वापस धकेला था। इन दिनों पेट के साथ साथ सीना भी जलने लगा था। भूख भी कैसी दोहरी मार है। देर शाम जब वे शमशान पहुंचे, आठ दस चिताएं सांझ के उदास अंधेरे में धू धू जल रही थीं। रह रहकर खोपड़ियों के फटने की आवाज गहरी निस्तब्धता को तोड़ देती थी। शवदाह के लिए होने वाले खर्च की बात सुनकर दोनों एक दूसरे का मुंह ताकने लगे। अब तक लगता था जीना महंगा है, अब तो लग रहा है मौत उससे भी महंगी है। काश जीना मरना अपने वश में होता तो गरीब कभी मरने की भी हिम्मत नहीं करते। अब उनके पास कुल मिलाकर सौ रुपये बचे थे। जरूरत पांच सौ रुपये की थी, वह भी बिना फूल घी धूप चंदन के। काफी मोलाई तोलाई के बाद बात तीन सौ रुपये तक पहुंची। दो चार लकड़ी, रबड़ के टायर और एक कनस्तर पेट्रोल से ही काम चला दिया जाएगा। इससे कम खर्च में कुछ भी संभव नहीं था। मन मारकर महुआ ने अपने दोनों चांदी के कड़े उतार दिए। शमशान में देर शाम किसी बहुत बड़े व्यापारी का शव आया था। सब उसी के काम में जुटे थे। फूल धूप चंदन से वातावरण महक रहा था। तीन चार पंडित एक साथ मंत्र पढ़ रहे थे। वातावरण बहुत ही पवित्र और गंभीर लग रहा था। चिता पर कनस्तर भर भर के घी उड़ेला जा रहा था। महुआ एक कोने में सखू के कंधे से टिकी बैठी थी। दोनों ने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं था। भूख प्यास से दोनों का हाल बुरा हो रहा था।
सारा दिन आग उगलने के बाद सूरज अब बुझ आया था। मटमैले आसमान पर ना जाने कहाँ से अचानक काले काले बादल उमड़ आए थे। हवाएं भी तेज होने लगी थीं। रह रहकर बिजली चमक उठती थी, जैसे कोई आकाश के इस छोर से उस छोर तक नगाड़ा पीटता चला जा रहा हो। गहरी सलेटी आसमान पानी के भार से नीचे तक झुकाया था। सनसनाती हवा में पेड़ पौधे दोहरे होने लगे थे और मोटी मोटी बूंदों में तेज बारिश शुरू हो गई। हवा में पूजा की सामग्री इधर उधर होने लगी। लोगों ने दौड़कर इधर उधर शरण ली। महुआ भी सखू के साथ एक छज्जे के नीचे खड़ी हो गई। तेज पानी के छींटे उन्हें लगभग भिगो चुकी थीं। शनिचरी का शव बरगद के नीचे पड़ा था। उद्दाम हवा के थपेड़ों से कफन प्राय पूरा ही खुल चुका था। शरीर का सूखा पड़ा काला खून पानी की धार में धीरे धीरे घुलकर बहने लगा था। उसके शव के पास से एक स्याही की धार सी बह रही थी। महुआ ने आश्चर्य से देखा, उसकी मां का दाहिना पैर टखने के नीचे से पूरी तरह गायब था। उसने प्रश्न भरी आंखों से सखू की ओर देखा तो उसने अपनी आंखें झुका लीं। शहर लाने से पहले कस्बे के पुलिस स्टेशन में शव को रात भर रखना पड़ा था। वहां चूहे खा गए। महुआ से और नहीं रहा गया था। सखू के कंधे से लगकर सिसकने लगी थी। माए के। उसे चुप कराने का असफल प्रयास करते हुए सखू ने आसमान की ओर देखा था। गहरे मटमैले बादल पूरी तरह से जम चुके थे। पानी मोटे पर्दे की तरह घना होकर बरस रहा था। शायद यह बारिश अब रात भर ना रुके। ना जाने शनिचरी के शव को कब आग नसीब होगी। भूख लगी है, रात हो रही है, हाथ में एक पैसा नहीं, गांव बहुत दूर है। शनिचरी की मृत देह तेज बारिश में भीगे जा रही थी। सफेद कफन पर लाल पीले धब्बे उभर आए थे। अचानक जोर से बिजली कड़की थी। चारों तरफ रोशनी फैल गई थी और उसी के साथ एक तेज हवा के झोंके से शनिचरी के शरीर का कफन उड़कर पास बहने वाले बरसाती नाले में जा पड़ा था। दो तीन घंटे की मूसलाधार बरसात में ही जंगली नाला बाढ़ सा हरहरा उठा था। उसके तेज बहाव में पड़ते ही दो गज कपड़े का टुकड़ा चिथड़े सा बह गया था। सखू थोड़ी दूर उसके पीछे भागकर ही रुक गया था। उसके पीछे भागना व्यर्थ है, उसने समझ लिया था। महुआ के पास वापस आकर वो किंग करते विमूढ़ सा इधर उधर देखने लगा था। महुआ की सवालिया नजरों का कोई जवाब उसके पास नहीं था। शनिचरी का नग्न शव पानी में पड़ा भीग रहा था। लोग सहम कर नजरें फेर रहे थे। कुछ देर अनिश्चय की स्थिति में खड़ी रहकर महुआ ने अपनी धोती आधी फाड़ ली थी। इसके सिवा उसके पास कोई दूसरा चारा नहीं रह गया था।
धोती उतरते ही उसका उग्र लावण्य मंडित भीगा शरीर कांसे की प्रतिमा सा झलमला उठा था। वो हर तरफ से अनजान हाथ में फटी धोती का टुकड़ा लिए अपनी माँ के शव की ओर बढ़ रही थी, जबकि वहां इकट्ठी भीड़ मूक तमाशबीन बनी दोनों को घूर रही थी। अर्धनग्न बेटी को, पूरी नग्न माँ को। सर के ऊपर आसमान फटा पड़ रहा था, मगर जमीन नहीं। अभी आपने जयश्री रॉय जी की लिखी बेहद ही मार्मिक कहानी सुनी। आप मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आऊंगी एक और कहानी के साथ। धन्यवाद।